शुरू। सभापति महोदय, मैं इस विधेयक का हार्दिक समर्थन करता हूँ, किंतु समर्थन करने के साथ साथ कुछ अन्य बातों की ओर भी आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। इस विधेयक में श्रमिकों के कल्याण के बारे में चर्चा की गई है। स्टॉप। उनको कुछ और सुविधाएँ देने के लिए कोई विरोध नहीं करेगा, सब लोग समर्थन ही करेंगे। पैरा। महोदय, इस बात की चर्चा करते हुए दो बहुत ही महत्वपूर्ण बातें मैं कहना चाहता हूँ। स्टॉप। अभी पिछले महीने दूर संचार कर्मचारी संघ की रैली आयोजित की गई। स्टॉप। उनकी रैली में बहुत अधिक संख्या में सब क्षेत्रों में श्रमिकों ने हिस्सा लिया। उन्होंने शिकायत की है कि उनमें बहुत से लोग हिंदी भाषी क्षेत्रों के हैं, लेकिन उन बच्चों के लिए स्कूलों में पढ़ने की कोई समुचित व्यवस्था नहीं है। स्टॉप। सरकारी नियम है कि यदि काफ़ी संख्या में इस तरह के लोग हैं और जिस भाषा को भी वे जानते या बोलते हों, उसी भाषा में शिक्षा देने की व्यवस्था होनी चाहिए, लेकिन इस प्रकार की व्यवस्था न होने से उन्हें कठिनाई का सामना करना पड़ता है। अतः मेरा मंत्री महोदय से निवेदन है कि वे श्रमिकों के बच्चों की शिक्षा उनकी ही भाषा में दिलाने की व्यवस्था करें। स्टॉप। श्रमिकों के कल्याण से इस विधेयक का संबंध है और यदि श्रमिक शिक्षित नहीं होंगे तो वे कल्याण की बात भी नहीं समझ सकेंगे। इसलिए इस शिकायत को दूर करने का प्रयत्न करें ताकि मजदूरों में संतोष पैदा हो सके। स्टॉप। दूसरी बात दुर्घटना से संबंधित है। दुर्घटनाओं के लिए जो मुआवजा दिया जाता है वह उचित तरीके से उनको नहीं मिलता है। स्टॉप। मेरा आपसे निवेदन है कि दुर्घटना होने पर श्रमिकों को उचित मुआवजा देने पर भी सहानुभूतिपूर्वक विचार किया जाए, तभी सही मायने में हम श्रमिकों की सहायता कर सकेंगे और उन्हें सुविधाएँ दे सकेंगे। पैरा। इस विधेयक पर इससे पूर्व सदन में काफी विस्तार से चर्चा हुई है और सभी माननीय सदस्यों ने इस महत्वपूर्ण विधेयक पर अपने विचार प्रकट किए हैं। स्टॉप। सभी सदस्यों ने इस बात को स्वीकार किया है कि श्रमिकों के हितों का ध्यान रखा जाना आवश्यक है। स्टॉप। यह प्रसन्नता की बात है कि इस महत्वपूर्ण विषय पर सदन में उपस्थित सब सदस्यों ने अपने बहुमूल्य विचार प्रकट किए हैं और श्रमिकों के हितों की रक्षा की बात कही है। स्टॉप। इस महत्वपूर्ण विधेयक पर मुझे समय देने के लिए मैं अध्यक्ष महोदय का धन्यवाद करता हूँ। पैरा।